Hello guys, you are going to learn for forever. Learn for forever welcomes you. Good morning dear students and respected parents. प्यारे बच्चों, आज की जो वर्कशीट है दोबारा से हमारा ध्यान आकर्षित कर रही है हमारी डेली बेसिस लाइफ में जो हम कूड़ा जनरेट करते हैं उसकी तरफ। चारों तरफ कूड़ा ही कूड़ा नज़र आता है अगर आप देखें, बाहर निकलें, क्योंकि हमारे देश में आबादी इतनी ज़्यादा है और उसी अनुपात में हम कूड़ा फैलाते हैं। यहाँ पे देखिएगा, ये दो बॉक्सेज है ना, हाँ कहीं भी जाइए, मॉल, पार्क, सड़क, बाज़ार, आपको हर जगह कूड़ा ही कूड़ा नज़र आता है। और हमारी आदतें इतनी ख़राब हैं कि हम सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। अब सरकार ने एक प्रयास किया है कि वो हमें सचेत करे, और सिर्फ सरकार की जिम्मेदारी नहीं है, ये हमारी जिम्मेदारी है, हर व्यक्ति की जिम्मेदारी है कि वो अपने एंड पे इसके लिए प्रयास करे, अपनी आदतें सुधारें। तमाम प्रकार के जो प्रदूषण हम फैलाते हैं, चाहे वो प्रदूषण कितने प्रकार के हैं, अगर आपने उसको समझा है, हम पहले भी वर्कशीट कर चुके हैं, तो कमेंट में बताइएगा कि आपने किन किन प्रकार के प्रदूषण को समझा है। प्लीज़ बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम आगे ऐसे ही पढ़ते रहेंगे। और इसमें हम देखेंगे जो कूड़े वाली गाड़ी आती है हमारे पास, वो क्या कहती है। अगर आपको ध्यान है तो मुझे कमेंट में बताइए कि वो क्या कहती है। चलिए मैं बता देता हूँ। वो कहती है कि गीला कूड़ा अलग रखें और सूखा कूड़ा अलग रखें। और ये भी बताती है कि इसमें गीले में कौन-कौन से हैं और सूखे में कौन-कौन से हैं। क्या आपने सुना है? अगर सुना है, सुनना चाहिए, आपको ध्यान देना चाहिए। अगर वो कुछ कह रहा है तो ऑब्वियसली आपको उस गाड़ी की आवाज़ को सुनना चाहिए। वो कह किस लिए रहा है? सुनने के लिए ही तो कह रहा है, है ना? हमें हमारी आदतों को सुधारने के लिए ही तो कह रहा है। चलिए अब वर्कशीट पे चलते हैं और उसको करते हैं। आपकी समझ बढ़ेगी बच्चों, पूरा वीडियो देखेंगे तो ऑब्वियसली आपकी नॉलेज बढ़ेगी। आपसे रिक्वेस्ट है बच्चों के वीडियो को पूरा देखा करें, आ, सिर्फ क्वेश्चंस करने के लिए ना वीडियो देखें। इससे क्या होता है कि आप क्वेश्चंस तो कर लेते हैं, आपका मकसद सिर्फ वर्कशीट करना नहीं होना चाहिए, आपका मकसद कुछ सीखना होना चाहिए। तो चलिए एक बार पढ़ते हैं, फिर समझते हैं और इसके क्वेश्चन आंसर्स को करेंगे। देखिएगा, ये सिक्स टू एट के लिए है, आपकी स्पेसिफिक क्लास की तो आती ही है, प्लस ये भी आ, अलग से आ, एक क्लास वाइज भी आती है। ये ऑल टुगेदर है सिक्स टू एट के लिए, और बाकी जो आ रही हैं ये फिफ्टी एट नंबर की है, वो क्लास वाइज भी आ रही हैं, सब्जेक्ट वाइज। वे भी वीडियो मैंने डाल रखे हैं क्लास वाइज, आप उनको भी देखें, लाइक करें और कमेंट करें आप प्लीज़। अपने शरीर की सफाई के साथ साथ यह भी ज़रूरी है कि हम अपने आसपास के वातावरण को साफ रखें। बिल्कुल, जहाँ देखें वहाँ लोग कूड़ा फेंक देते हैं, आदतों से मजबूर हैं। हवा में बहुत से सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं, वे हमें दिखाई नहीं देते, लेकिन इन इनसे बहुत सी बीमारियां होती हैं। हमने पिछली वर्कशीट में करा भी है, पिछली वर्कशीट अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। सूक्ष्म जीवों के प्रकार। हवा के साथ साथ गंदगी और कूड़े करकट में भी बीमारी फैलने फैलाने वाले बहुत सूक्ष्म जीव उपस्थित रहते हैं, हवा में और कूड़े करकट में, दोनों जगह, है ना। इसलिए हमें हमारे घर की रोज़ाना साफ सफाई करनी चाहिए। घर से निकलने वाले फलों और सब्जियों के छिलके आदि गीले कचरे को हरे कूड़ेदान और प्लास्टिक धातु की वस्तुएं, टूटी शीशे टूटी शीशे की बोतल आदि को सूखे कचरे को नीले कूड़ेदान में डालना चाहिए। इस तरीके से गीला कूड़ा और सूखा कूड़ा, जिससे उसका निपटारा सही ढंग से हो सके और कूड़ा कम से कम निकले आपके घर से, इसका प्रयास करिए। देखिए बच्चों, आपका घर, फिर आपका शहर और फिर आपका देश, समझ रहे हैं। हमारा घर, हमारा घर तो साफ रहता है, लेकिन क्या हम अपने शहर को साफ रख पाते हैं? फिर इस प्रकार से देखें तो क्या हमारा अपने देश की हमारी क्या स्थिति कर रहे हैं हम लोग, कितना कूड़ा जनरेट करते हैं। तो कोशिश ये करनी है कि कम से कूड़ा, कम से कम कूड़ा फैलाएं हम लोग। आ, कुछ वस्तुओं, आगे देखिएगा, कुछ वस्तुओं जैसे कांच की बोतल या कपड़े का थैला, यहाँ से देखिएगा, कुछ वस्तुओं जैसे कांच की बोतल या कपड़े का थैला आदि, थैला, थैले आदि को, या थैला नहीं होगा, थैले आदि को फेंकने से पहले देख लेना चाहिए कि क्या यह दोबारा दोबारा इस्तेमाल हो सकते हैं। ऑब्वियसली सिर्फ ये कांच की बोतल या थैला ही नहीं, कोई भी चीज़ फेंकने से पहले हमें ये ध्यान देना है कि क्या वो रीयूजेबल है, समझ रहे हैं। इससे क्या होगा, हम कम कूड़ा जनरेट करेंगे और पर्यावरण के दृष्टिकोण से भी हम अपना सहयोग दे पाएंगे। यदि हाँ तो उन्हें दोबारा ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। दोबारा नहीं होता बच्चों, दोबारा होता है ना, दोबारा, ठीक है, इस तरीके से। चलिए आगे देखते हैं, इससे जो संबंधित क्वेश्चन आंसर हैं उनको करते हैं, ठीक है। आइए देखें हमने क्या सीखा। देखिएगा, आपके भाई ने कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े किए, उसे किस कूड़ेदान में इन कागज़ के टुकड़ों को फेंकना चाहिए? आपके भाई को, उसे मतलब आपके भाई को, इसको किस में फेंकना चाहिए? आ, पहले वाले में। कौन सा नीला था, कैसा था वो? हरा, हरा था, है ना, उसको फेंकना चाहिए आ, ये हरे में, हरा, हरे डिब्बे में, हरे कूड़ेदान में, ठीक है। उन दो चीज़ों के नाम लिखिए जिन्हें कूड़ेदान में फेंकने से पहले हम दे हमें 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 देख लेना चाहिए कि क्या हम उन्हें इन्हें पुनः प्रयोग में ला सकते हैं। इसने जो बताया शीशा, किसने? वर्कशीट ने, शीशा और थैला। बाकी और भी चीज़ें हो सकती हैं जिनको हमें ज़रूर देखना चाहिए क्या क्या कि क्या इसको हम और इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे क्या होगा, रिड्यूस होगा, आ, आपकी इकोनॉमी, पैसा कम खर्च होगा और पर्यावरण के दृष्टिकोण से भी ठीक रहेगा। तीसरा देखिएगा, आपके घर से निकलने वाले सूखे कचरे की सूची बनाइए। सूखे कचरे, जो भी कचरा आपके घर से निकलता है उसके बारे में आपको नोट बनाने हैं, लिखना है। फोर्थ क्वेश्चन है, उस कूड़ेदान का चित्र बनाइए जिसमें आपकी माँ को सब्जियों और फलों को फलों के छिलके फेंकने चाहिए। ये आप समझ पाए हैं अगर तो बताइए, बनाकर दिखाइएगा। कौन सा बनाएंगे? हरा, हरा बनाएंगे ना। ये इसमें क्या डालते हैं हम? ग्रीन चीज़ें डालते हैं। ऐसी चीज़ें डालते हैं जो सूक्ष्म जीवों के द्वारा खा कर नष्ट कर दिया जाए, जो बायोडिग्रेडेबल हो। समझ रहे हैं? हमने इसके बारे में पढ़ा भी है, इस वर्कशीट में किया भी है इस चीज़ को, ध्यान हो अगर आपको। आई होप बच्चों मेरा प्रयास अच्छा लगा होगा आपको। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम आगे ऐसे ही पढ़ते रहेंगे। So thanks for now, stay safe, stay home, take care.